हम्म। प्यारे विद्यार्थियों, सुप्रभात। आज हमारे पढ़ने का विषय है क्रिया। परिभाषा। जो शब्द हमें किसी काम के करने या होने के बारे में बताते हैं, वे शब्द क्रिया कहलाते हैं। हाँ जी, क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं, जैसे पढ़, लड़, खा, चल, सो आदि। इसके पीछे ना परसर्ग लगने से ये शब्द क्रिया बन जाते हैं, जैसे पढ़ना, लड़ना, खाना, चलना, सोना आदि। क्रिया दो प्रकार की होती है, अकर्मक और सकर्मक। अकर्मक जिसमें कर्म नहीं होता, जैसे राजा चिल्ला रहा था, सैनिक चल पड़े, इसमें कर्ता तो है लेकिन कर्म नहीं है। जैसे सैनिक, राजा, ये कर्ता है लेकिन इसमें कर्म नहीं है। आगे है सकर्मक क्रिया, जिसमें कर्म होता है, अर्थात इसमें सकर्म, कर्म कर्म के साथ होती है। जैसे जल्लाद ने तलवार उठाई, इसमें तलवार, तलवार क्या है? कर्म। हाँ जी, इन वाक्यों में जल्लाद और सैनिक करता है, उठाई और पकड़, ये क्या है? इसमें है कर्म। धन्यवाद।